Hey guys, good morning, welcome to Pihu TV. Friends, आज हम neck design बनाएंगे। इसे kurti या blouse दोनों में बनाया जा सकता है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। इसका मेजरमेंट मैं आपको बता देती हूँ। तीरा इसका मैंने सात इंच लिया है और सात इंच ही आर्म होल लिया है। यहाँ से आधा इंच डाउन करते हुए शोल्डर की स्लोप दे दी है और सात इंच पे बैक का आर्म होल ड्रॉ किया है और पौना एक इंच अंदर की तरफ मार्क करते हुए फ्रंट का आर्म होल ड्रॉ कर लेना है और इस पर कटिंग कर लेनी है। मैंने अभी फ्रंट नहीं कट किया है, अकेला बैक कट किया था। तो अब इस पर कटिंग कर लेंगे। ये हमारा फ्रंट पैनल के लिए हो जाएगा। गले की चौड़ाई का निशान सवा तीन इंच यानी तीन इंच और दो पॉइंट मार्क किया है और गले की गहराई सवा चार इंच पे मार्क की है, चार इंच और दो पॉइंट और। और यहाँ पे राउंड नेक की शेप देते हुए इस पर कट कर लेना है। ये आगे वाले पैनल की कटिंग कंप्लीट हो गई है, इसे हटा देंगे। ये एक बुकरम का पीस लिया है, इसकी चौड़ाई तीन इंच और लंबाई दस इंच ली है। इसे सेंटर से फोल्ड करते हुए रखेंगे और यहाँ टॉप से तीन इंच पे एक निशान लगाएंगे। यहाँ बंद साइड से टेप रखते हुए आधा इंच पे एक निशान लगाना है और तीन का सेंटर यानी डेढ़ इंच पे एक और निशान लगाएंगे। अब ये जो हमने डेढ़ इंच पे निशान लगाया है, यहाँ पे पौना एक इंच यानी एक इंच से दो पॉइंट कम पे निशान लगाना है और इस तरह की शेप ड्रॉ कर लेनी है। अब यहाँ ऊपर से टेप रखते हुए साढ़े नौ इंच पे एक निशान लगाना है और ये जो बंद साइड है बुकरम की, इस तरफ हमने बिल्कुल थोड़ा सा गैप छोड़ते हुए लाइन ड्रॉ कर लेनी है। एक पॉइंट से भी कम गैप छोड़ेंगे। तो ये देखिए, मैंने थोड़ा सा गैप छोड़ते हुए एक लाइन ड्रॉ कर ली है। अब इसी मार्किंग पे कट कर लेना है। और अब आउटर पैटर्न के लिए आधा इंच का गैप छोड़ते हुए कटिंग कर देंगे। पैटर्न ये कट के रेडी हो चुका है। इसे kurti से मैचिंग कपड़े की उल्टी साइड पे रखते हुए फिक्स कर लेंगे। अगर आपकी पेस्टिंग वाली बुकरम है तो आप पेस्ट कर लीजिए, अदरवाइज ऐसे कच्ची silai लगाते हुए इसे फिक्स कर लीजिए। अब इसकी सभी साइड्स में आधा आधा इंच कपड़ा छोड़ते हुए बाकी कपड़े की ट्रिमिंग कर देंगे और यहाँ पे भी कट दे देंगे ताकि ये कपड़ा फोल्ड हो जाए। हमने इसे ऐसे फोल्ड करते हुए कच्ची silai लगा देनी है। इसकी सभी साइड्स को मोड़ने के बाद kurti का आगे वाला पैनल लेंगे और ये जो पैटर्न मैंने रेडी किया है आप देख सकते हो, बुकरम की बाहर वाली साइड में मैंने क्वार्टर इंच कपड़ा एक्स्ट्रा छोड़ा है। आपने भी ऐसे ही छोड़ लेना है और इसको फोल्ड करते हुए इसके सेंटर पे कट दे देना है।
अब इस कट को और kurti का सेंटर, इस पे मैंने क्रीज बना रखी है kurti पे, दोनों को मिलाते हुए रखना है। और ये जो बुकरम है, जहाँ से बुकरम स्टार्ट हो रही है, इसको आपने नीचे जो kurti का गला है उसके बिल्कुल बराबर करते हुए रखना है, यानी एक्स्ट्रा कपड़ा ऊपर की तरफ निकालते हुए रखना है गले के बाहर वाली साइड में। और यहाँ पे एक कच्ची silai लगाते हुए इसे फिक्स कर लेना है। अब यहाँ बुकरम के किनारे किनारे पे silai लगानी है। हल्का हल्का किनारा दबाएंगे बुकरम का ताकि ये पैटर्न की शेप खराब ना हो जाए। यहाँ से क्वार्टर इंच कपड़ा छोड़ते हुए बाकी कपड़े की ट्रिमिंग कर देंगे और यहाँ भी बीचों बीच कट दे देंगे। ध्यान रहे कि silai ना कटे। और यहाँ पे नोचिस दे देंगे। silai से दूर रखते हुए छोटे छोटे कट लगाने हैं। इतना करने के बाद इसे kurti की उल्टी साइड में पलट देना है और इस पे प्रेस कर लेना है। अब यहाँ से आपको हल्का हल्का कपड़ा एक्स्ट्रा नज़र आएगा जो कि हमने एक्स्ट्रा रखा था, तो आपने गले की शेप के हिसाब से इसको कट कर देना है। इसकी उल्टी साइड में बाद में तुरपाई कर लेंगे, लेकिन अभी मैं यहाँ पे कच्ची silai लगा रही हूँ। तो ये इसको मैंने कच्ची silai लगा ली है। अब ये डोरी ली है, अगर आपको डोरी नहीं बनानी आती है तो डोरी बनाने की वीडियो का लिंक ऊपर राइट साइड में दिया गया है। इसको ढाई ढाई इंच लंबे पीसेस में कट कर लेना है। अब दो पीस लेंगे डोरी के और इनको ऐसे रखते हुए यहाँ पे किनारे किनारे पे silai लगाते हुए फिक्स कर लेना है। तो यहाँ ऊपर से silai लगाना स्टार्ट करेंगे। इस तरह से दो दो डोरियाँ रखते जाएंगे और इन्हें स्टिच करते जाएंगे। यहाँ एंड पे silai को थोड़ा सा पीछे को मोड़ते हुए पक्का कर लेना है। इतना करने के बाद मैचिंग कपड़े का पीस लिया है और इसकी उल्टी साइड पे पेस्टिंग पेपर चिपका रखा है। इसकी चौड़ाई तीन इंच और लंबाई आठ इंच ली है। इसकी एक साइड को इस तरह से फोल्ड करते हुए silai लगा देंगे। थोड़ा सा फोल्ड किया है मैंने क्वार्टर इंच के करीब। अब इस फोल्डेड साइड को यहाँ kurti के नीचे ऐसे रखना है, यानी ऊपर की तरफ की है फोल्डेड साइड। इसका आप इस तरह से सेंटर कर लीजिए और इसके बिल्कुल सेंटर पे इस वाली साइड को ऐसे रखना है, यानी गले को बिल्कुल सेंटर पे ऐसे रखते हुए यहाँ किनारे किनारे पे silai लगाएंगे।
अब यहाँ से इस वाली साइड को बिल्कुल सीधा करते हुए किनारे किनारे पे जो हमने पहले सिलाई लगाई थी लूप्स को अटैच करते वक्त उसी पे सिलाई लगा देनी है। ये ऐसे हमने पूरे में सिलाई लगा दी है और यहाँ पे बाद में तुरपाई कर लेंगे। ये बैक पैनल लिया है, इसमें भी गले की चौड़ाई सवा तीन इंच और गहराई एक इंच लेते हुए ये नेक की शेप ड्रॉ कर दी है। अब इस पे कट कर लेंगे। फिर से आगे वाला पैनल लिया है, इसकी सीधी साइड से बैक पैनल की सीधी साइड मिलाते हुए इनके तीरे ज्वाइन कर लेंगे। अब गले को इस तरह से पकड़ते हुए रखना है और इसको मेज़र करेंगे। तो ये मेरे केस में सवा नौ इंच है, डबल में सवा नौ इंच है। जब इसको सिंगल करेंगे तो ये साढ़े अठारह इंच हो जाएगा। इस पे लगाने के लिए ये एक स्ट्रिप ली है, इसकी चौड़ाई तीन इंच है और इसकी लंबाई जितना हमारा गला आ रहा है मेज़र करते हुए उसका डबल लेना है हमने। तो ये मैंने अड़तीस इंच ली ले ली है क्योंकि साढ़े अठारह इंच वो था तो उसका लगभग डबल हो गया अड़तीस इंच। अब इस स्ट्रिप को इस तरह से फोल्ड करना है और यहाँ पे जैसे हम collar की शेप देते हैं वैसे हल्की सी गोलाई देते हुए कट कर लेना है। इस स्ट्रिप की सीधी साइड अंदर की तरफ करते हुए यहाँ पे सिलाई लगा देनी है इस तरह से। तो ये देखिए collar की शेप में ये रेडी हो गया है यहाँ से। इसी तरह से दूसरी साइड में भी सीधी साइड अंदर की तरफ करते हुए सिलाई लगा देंगे। तो ये ऐसे पट्टी हमारी रेडी हो गई है दोनों तरफ से। इसके इस खुले किनारे पे हमने लूज स्टिच लगाना है, यानी बड़े वाले टांके वाली सिलाई लगानी है, क्योंकि इसमें हमने धागा खींचते हुए चुनटें डालनी है। तो ये ऐसे इसमें मैंने चुनटें डाल ली हैं। अब फिर से kurti लेंगे और ये kurti की सीधी साइड है, इस पे इसे इस तरह से रखते हुए स्टिच कर लेना है। क्वार्टर इंच का दबाव देते हुए पूरे में सिलाई लगा देंगे।
ये स्टिच मैंने कंप्लीट कर लिया है। अब ये ओरेव पट्टी ली है, इसकी चौड़ाई डेढ़ इंच है। इसके किनारे को इस तरह से मोड़ते हुए यहाँ पे रखते हुए इस पे सिलाई लगा देंगे। सेम उसी सिलाई पे सिलाई लगानी है जो हमने अभी frill अटैच करते वक्त लगाई है। ये सिलाई कंप्लीट हो जाने के बाद इसे हटा देंगे और एक सीधी पट्टी ली है, इसकी चौड़ाई एक इंच है। इस पट्टी के दोनों किनारों को सेंटर तक मोड़ना है और एक बार फिर से मोड़ते हुए यहाँ पे सिलाई लगा देंगे। ऐसे हमने एक बारीक स्ट्रिप रेडी कर लेनी है। इस स्ट्रिप को मैंने 11 इंच लंबे दो पीसेस में कट कर लिया है। इनमें से एक पट्टी लेंगे और इसे यहाँ पे रखते हुए सिलना है। तो इसको इस तरह से मोड़ते हुए बाद में हमने इस पे सिलाई लगानी है। उससे पहले इस पट्टी को ऐसे रखते हुए यहाँ पे स्टिच लगा लेंगे। ऐसे पक्का करते हुए सिलने के बाद अब इसे इस तरह से मोड़ते हुए यहाँ पे पूरे में सिलाई लगा लेनी है। आप इन पट्टियों की जगह पे डोरी भी यूज़ कर सकते हो, जो हमने अभी 11 इंच लंबी पट्टियाँ यूज़ की हैं। ऐसे ही पूरे में सिलाई लगाने के बाद दूसरे एंड पे दूसरी स्ट्रिप को रखते हुए स्टिच कर लेना है। इसी स्टिच के साथ ये neck design कंप्लीट हो गया है और दोनों स्ट्रिप्स को मैंने यहाँ पे नॉट कर दिया है। एंड में ब्लैक कलर के मोती लेंगे और सुई और धागे की हेल्प से इनको यहाँ पे फिक्स कर लेंगे इन डोरियों के सेंटर में। तो ये देख सकते हो आप इस नेक का फाइनल लुक। I hope आपको ये डिज़ाइन पसंद आया हो। Thanks for watching. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Till then bye bye and take care.